हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज बनाने जा रहे हैं देखिए बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का Doormat. ये हम आपको 40 फंदे में बताएंगे, जो बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन है। इस तरीके से गोल shape में हार्ट shape बना हुआ है, जो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लग रहा है। और इसी तरीके से आप इसे किसी भी कलर में बना सकते हैं, साड़ी चुन्नी से भी बना सकते हैं। लाइट कलर यहाँ पे बीच में रखेंगे और डार्क कलर को आप यहाँ किनारे साइड पे रखेंगे, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे दो के मल्टीपल से फंदे डालेंगे, ठीक है। आपको जैसे जितना बड़ा छोटा बनाना है, मैं यहाँ पे आपको चालीस फंदे का बना के दिखाऊंगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो होने वाली है, क्योंकि ये डिज़ाइन एक लोग को बहुत पसंद आई। उन्होंने बोला है कि इसे आप बना के चालीस फंदों में दिखाएं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसमें चालीस फंदे डाल रखे हैं, ठीक है। बिल्कुल आपको इसी तरीके से चालीस फंदे डालने हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे फर्स्ट रो में इस तरीके से देखिए दो तो चार तो छः तो आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस अड़तीस और ये देखिए चालीस तो बयालीस, बयालीस फंदे हैं। तो हम यहाँ पे दो फंदे भी यहाँ पे कम करेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे अब हमारे ये टोटल चालीस फंदे हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चालीस फंदे डालने हैं। उसके बाद देखिए यहाँ से देखिए यहाँ पे सबसे पहले इस तरीके से एक इस तरीके से यहाँ पे हम यहाँ तक की कंप्लीट रो बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने अब यहाँ तक कि हमने कंप्लीट फंदे बुन लिए, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे दो फंदा छोड़ते हुए हमें यहीं से पलट लेना है इस तरीके से। अब यहाँ से कंप्लीट रो बनाएंगे, यहाँ पे आपको दिखाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे उल्टी साइड से बुनते हुए हमने यहाँ पे दो फंदे छोड़े, पलट लिया। अब यहाँ पे दो फंदा छोड़ेंगे और यहीं से फिर से पलट देंगे इस तरीके से। अब यहाँ से फिर से कंप्लीट रो बनाएंगे, दो फंदा यहाँ पे छोड़ेंगे और इस तरफ आएंगे, दो फंदा छोड़ेंगे। इसी तरीके से दो दो फंदा छोड़ते हुए हम लास्ट दो फंदे तक की बनाएंगे। अब देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे ये देखिए यहाँ से दो दो करके फंदे हमने यहाँ तक कि ऊपर की साइड हमने बीस फंदे यहाँ पे छोड़ रखे और बीस फंदे यहाँ पे। और ये देखिए लास्ट का जो दो फंदा है वहाँ यहाँ से हम एक येलो बुनेंगे इस तरीके से। और यहाँ से ऊपर की साइड आपको इस तरीके से वन पार्ट को आपको छोड़ देना है, ऊपर की साइड आपको इस तरीके से एक देखिए आपको यहीं बीच से ही ऐड करना है इस तरीके से, ध्यान से देखिए।
यहाँ पे हम सभी फंदों को इस तरीके से ऊपर की साइड हमें बुनना है, ठीक है। यहाँ से सभी फंदों को ऊपर की साइड हमें बुनते जाना है। अब देखिए जैसे हमने यहाँ पे छोटा बनाया था, ये वाला Doormat हमने छोटा बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक फंदे की आउटलाइन इस तरीके से देखिए दी है। तो हम यहाँ पे बना बना रहे बड़ा, तो यहाँ पे हम बड़ा बीच में देखिए इस तरीके से यहाँ से एक और दो किनारे का फंदा बुनेंगे, दो फंदे की आउटलाइन देंगे और उसके बाद देखिए यहाँ से फिर से इस तरीके से एक और दो, एक इस फंदे को उतारेंगे और पीछे की साइड करेंगे और यहाँ से पिंक कलर को आगे की साइड लेकर जो फंदे यहाँ पे हमारे पिंक से हैं उन्हें हम पिंक से बुनेंगे। इस तरीके से सभी फंदों को बुनेंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से बुन लेना है। बुनने के बाद देखिए अब यहाँ से पलट देंगे इस तरीके से ऊपर की साइड। देखिए यहाँ पे अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है इस तरीके से एक दो तीन इस तरीके से सभी फंदों को बुनना है। आप देखें जब यहाँ पे किनारे का हम दो का रो बना रहे हैं, मतलब किनारे की साइड दो की लेयर बना रहे हैं आउटलाइन देने के लिए, तो यहाँ से हम करेंगे पीछे की साइड एक फंदा यहाँ से बढ़ा लेंगे। उसके बाद देखिए इस तरीके से पीछे की साइड करते हुए येलो कलर को आगे की साइड लेंगे। देखिए यहाँ से पीछे की साइड करेंगे और येलो कलर से येलो को बुनेंगे पीछे की साइड और सीधा बुनेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से पलट देंगे, फिर से यहाँ पे जाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने एक रो पिंक में बढ़ाया एक फंदा, तो यहाँ पे जाएंगे दो फंदे छोड़ेंगे, फिर दो छोड़ेंगे, दो दो छोड़ते हुए लास्ट तक की आएंगे। ऊपर की साइड हम चार रो में एक एक फंदा बढ़ाएंगे। अब देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे इतने फंदे छोड़ रखे हैं। उसके बाद देखिए अब यहाँ से चार रो बनाए हमने। देखिए इस तरीके से एक दो, इस रो में हमने फर्स्ट रो में कोई फंदा नहीं बढ़ाया, सेकंड में एक दो तीन चार, चार रो में हमने एक एक करके फंदा बढ़ाया और पांचवी रो को हमने कोई देखिए यहाँ पे कोई फंदा नहीं बढ़ाया, ठीक है। आपको भी इसी तरीके से कोई फंदा नहीं बनाना है, बढ़ाना है, क्योंकि यहाँ पे जो होता है गोल राउंड के लिए जो स्पेस देना होता है, मतलब यहाँ पे जब गोल राउंड shape देना होता है तो उसके लिए चार पांच रो में फंदे बढ़ाने के बाद आपको यहाँ पे जो दो दो चार दो छः दो आठ, आठ फंदे हमारे लास्ट में जब बचेंगे तो यहाँ से आपको दो दो चार ऐसे ही छोड़ते जाना है तीन फंदे तक की। देखिए तीन रो में और छोड़ेंगे, उसके बाद आगे दिखाएंगे। अब देखिए यहाँ पे बिना फंदा बढ़ाए हुए ऐसे ही हमें बुनना है, चार पांच रो बुनाई करनी है। आप जैसे यहाँ पे बना रहे हैं, देखिए अब यहाँ पे दो फंदा तो हम छोड़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमने कोई फंदा बढ़ाया नहीं, यहाँ से छोड़ देंगे और ऊपर की साइड जाएंगे। ऐसे ही जो जैसा है वैसे ही हमें यहाँ पे बुनना है, ठीक है। इस तरीके से लास्ट के दो फंदे होने तक की हम गोल shape में इसी तरीके से बिना फंदा बढ़ाए हुए बुनते जाना है। यहाँ पे दो दो फंदे छोड़ते जाना है। अब देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमारा गोल राउंड shape बन गया। मैंने यहाँ पे देखिए दो तो चार तो छः, देखिए यहाँ से हमने आठ फंदे बिना कोई फंदा बढ़ाए हुए आठ सलाइयों को इसी तरीके से बनाया। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो फंदे हमने दो दो करके छोड़ रखे हैं, उसके बाद देखिए यहाँ से इसे उतारेंगे और ये देखिए येलो फंदा बुनेंगे। यहाँ से आपको पलट देना है। उसके बाद यहाँ से देखिए सीधी साइड से लेंगे। ये देखिए यहाँ पे जो ये दो फंदे हैं इन्हें हमें दो का एक करना है, ठीक है। दो का एक करेंगे, नीचे की साइड एक फंदा, देखिए यहाँ पे एक दो और एक जो दो फंदे छोड़े थे उसमें से एक बुनेंगे और यहीं से पलट देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से हमें फिर से ऊपर की साइड बुनना है कंप्लीट फंदे। देखिए यहाँ पे सीधी साइड से फिर से यहाँ पे। अब आप, अब जब हमने यहाँ पे चार फंदे बढ़ाए थे तो चार फंदे हमें नीचे की साइड जाते हुए यहाँ तक कि बुनेंगे। नीचे की साइड जाते हुए हमें एक चार फंदे कम करने हैं, दो का एक करते हुए जाना है, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से फिर से इस रो में हम सेकंड रो है तो यहाँ से फिर से हम दो का एक करेंगे। ये देखिए यहाँ पे आसानी से दो एक तीन और नीचे की साइड जो एक फंदा बुना था उसे बुनेंगे, एक नीचे की साइड से बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पे ये वाला फंदा और एक फंदा लास्ट में बुनेंगे, एक इसमें से बुनेंगे। इस तरीके से चार फंदे हम कम करेंगे। अब देखिए चार फंदे हमने यहाँ पे दो का एक करके बंद कर दिए। जितने फंदे हमने यहाँ पे चार रो में बढ़ाए थे चार फंदे हमने यहाँ पे कम किए। उसके बाद अब नीचे की साइड देखिए एक, इस तरीके से यहाँ पे सभी फंदों को हम बुनते जाएंगे नीचे की साइड। यहाँ पे हम कंप्लीट फंदे बुन लेंगे। देखिए इस तरीके से आपको बुनना है, क्योंकि ये जो दो का एक करके हम फंदे छोड़ते हैं, दो दो फंदे छोड़ते जाते हैं, उन्हें हम सभी फंदों को इस तरीके से बंद कर देंगे, ठीक है। क्योंकि आगे चल के जो नेक्स्ट रो को हम यहाँ पे हार्ट shape में दें, यहाँ से फिर से हम दो का एक कर करके यहाँ से एक फंदे एक एक करके यहाँ पे चार रो में हमें एक एक फंदा बढ़ाना है सेम प्रोसेस में। और उसके बाद जैसे यहाँ पे बनाया चार रो में हमें नहीं बनाना है। उसके बाद नीचे की साइड पे देने के लिए गोलाई इस तरीके से देखिए यहाँ पे इस एक डिज़ाइन को हमने यहाँ पे इतना बना लिया। अब उसके बाद फिर दो दो फंदे यहाँ से छोड़ते हुए ऊपर की साइड जाएंगे और इस तरीके से हार्ट shape देंगे, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे हम इस तरीके से येलो कलर को लेंगे। अब ये नेक्स्ट वाला हार्ट shape एक बन गया, एक बनाना है तो यहाँ से देखें इसे इस तरीके से लेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक फंदा इस तरीके से बढ़ाएंगे, एक फंदा बढ़ा लिया। उसके बाद देखिए इस तरीके से नीचे की साइड जाना है, यहाँ से सभी फंदों को एक साथ में बुनना है। देखिए यहाँ पे इस तरीके से बिल्कुल जैसे मैं बताती जाती हूँ आपको सेम प्रोसेस में बनाना है। फिर से दो फंदा यहाँ पे छोड़ देना है। एक हमने फर्स्ट रो में ऐसे ही छोड़ दिया था, इसे हम लास्ट में बुनेंगे और यहाँ पे दो फंदे छोड़ना है, पलट लेना है। इसी तरीके से ऊपर की साइड बनाते हुए जाना है। आप देखिए इस तरीके से सेकेंड लेयर की ये हार्ट shape यहाँ पे बन के रेडी हो गई। अब नीचे की साइड हम जाएंगे यहाँ से और इस फंदे को उतारेंगे, इस तरीके से पीछे की साइड करेंगे और यहाँ से येलो कलर का धागा लेके नीचे की साइड इस तरीके से कंप्लीट फंदे बनाने हैं। सभी फंदों को हम बुनेंगे। ये देखिए यहाँ तक कि हमने सभी फंदों को बुन लिया। उसके बाद अब यहाँ से हम कंप्लीट फंदे ऊपर की साइड बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे सभी फंदों को बुनते जाना है। ये देखिए इस प्रकार से। अब यहाँ पे जो येलो के हैं इन सभी फंदों को इसी तरीके से बुन लेंगे। देखिए यहाँ से सभी फंदों को हमने कंप्लीट बुन लिया इस तरीके से। अब यहाँ पे सीधी साइड से देखें, यहाँ से जैसे हमने यहाँ पे दो दो करके इस साइड पे छोड़े, दो दो करके इस साइड पे छोड़े, उसी तरीके से इस पत्ती में भी बनाना है। देखिए इस तरीके से यहाँ पे बनाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट रो में फिर से इसी तरीके से हम बनाते जाएंगे, जैसे इसका हार्ट बनाया है उसी तरीके से उसमें भी बनाएंगे। इसी तरीके से बनाते जाएंगे तो इस तरीके का Doormat हमारा बनके रेडी हो जाएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।